अल्ट्रा बेस्ट 925 जो है अपना पुट्टी के लिए बढ़िया मशीन है इससे पेंट और पुट्टी दोनों हो सकता है आप दिन बर में 20-25 जास्वेर फिट तक पुट्टी कर पाओगे पेंट भी जो है आप अगर दो पाइप दो गन लगा के करते हो तो आप 30,000 स्वेर स्वेर फिट से ज्यादा कर पाओगे उट्टी के लिए भी इसमें आगर आपके पास चाल सही है तो 25 ना सही 20 तो पका कर सकते हो और रेग्यूलर बेजी इस पे 10,000 स्वेर फिट से ज्यादा काम ये करके दे सकती है इसका भी जैसे अमने पेंट मशीन का किया था बेजी को इसमेशन बहुत सिंपल है कि जभ भी मशीन स्टाट करेंगे हम जब भी मशीन स्टाट करेंगे पहले इसको रिटर मोड चेक करनेंगे रिटरं मोड चेक करना या यह taşis टालन अब देखना होता है इसमेह पांज पोटन कर रिटर unrest और आप यह गन में देख लेंगे कि प्रेशर आ गया कि नहीं आ गया गया अब बहुत सिंपल है अब हम पानी हटा करके पुट्टी का बाल्टी लगा देगे अब हम वापस रिटर्न मोड में रखे हुए है मशीन को हलका सा जो है अब हम प्रेशर बढ़ा रहे हैं आप देखें पहले इसमें से पुट्टी निकल जाना चाहिए पुट्टी निकल गया अब हमने स्प्रे मोड में डाल दिया पर याद रहे दोस्तों पचास फीट लंबा मोटा वाला पाई पे डारेक पुट्टी नहीं निकलेगा पहले पानी निकलेगा ठीक है प्रेशर अलका सा बढ़ा देता हूं प्रेशर मैंने फुल कर दिया है आप देखें पहले यह जो है पानी निकलेगा जब हम इसको पुट्टी में काम करते हैं एक चीज का ध्यान रखना है हमें इसका फिल्टर निकाल देना है क्योंकि इसके अंदर जो फिल्टर रहेगा हमने पुट्टी पास कर दिया लेकिन इसके पीजाब देखें पुट्टी जब कर रहे हैं है फिल्टर रखना लेकिन फुट्टी के वग्ट फिल्टर देना है जी हां यह याद रहे क्योंकि पुट्टी में जो भी पारवर्डर रहता है और चिपक जाएगा और यह रास्ता बंदो जाएगा तो हमने filter filter holder के साथ ही निकाल दिया है अभी हमें इसकी जरूवत नहीं है जब paint करेंगे तक दियान रखें जब paint करेंगे तो इसको लगाना होगा paint करते वग इसकी जरूवत होती है वरना आपका gun चोग करेगा बार बार परेशान करेगा लेकिन पुट्टी कर रहे हैं तब फिल्टर को निकाल दीजे गन में से पुट्टी आना स्टार्ट हो गया है या नहीं देख लेते हैं और दोस्तों याद रखें इसका प्रेशर कम नहीं होता है तो जो भी पॉलिश के पेंटर मशीन चलाते हैं उंगली करते हैं उंगली कट जाएगा इसका प्रेशर बहुत जादा होता है इसको कम प्रेशर ना समझे हाथ कट जाता है लोगों का ठीके तो ये गलती ना करे कि आप इसमें आगे हाथ डाल दें ये गलती कोई ना करे प्रेशर बहुत होता है अब हम प्रेशर बना चुके हैं, मशीन रेडी है पुट्टी करने के लिए अभी आपने देखा होगा कि यहां और यहां थिकनेस में हलका सा फरक है फरक क्यों है, जब मैं गन तेजी से चलाओंगा तो मट्रियल कम चड़ेगा, थिकनेस कम हो जाएगा अगर अपने को सही थिकनेस सही है, तो गन को थोड़ा सा स्लो चलाना है उसका एक और एक्जामपल अब हम यहां देख लेंगे मैं गन जो है, यह वाले प्लाई पे गन स्लो चलाओंगा, बगल वाले प्लाई पे गन फास्ट चलाओंगा यहां का थिकने से लग होगा, अब यहां में फास्ट चलाओंगा मशीन सेम है, प्रेशर सेम है, लेकिन चलाने का स्टाइल में डिफरेंस है तो थिकनेस में फरक पड़ जाएगा आप यहां देखें थिकनेस क्या आ रहा है, यहां का थिकनेस देख लें क्या आ रहा है, और सेम चीज़, आप यहां देखें कि थिकनेस कितना कम है तो यहां आप थिकनेस देख लीज़े और यहां पर थिकनेस कम है, दोनों में डिफरेंस क्या था, सिर्फ गन चलाने का स्टाइल, मशीन स्पीड था वो मैंने कम रखा एक जगा पे एक जगा पर जगा एक जगा पर जब स्पीड कम होगा, पर क्यों कि बाकी परामीटर सेम है फ्लोरेट सेम है तो थिकनेस माल ज्यादा चड़ गया लेकिन वही चीज जब मैं फास चला रहा हूं तो मट्रियल कम लग रहा है थिकनेस कम हो गया मट्रियल की भी बचत मलब आपका जो लोग सेकेंड को करते हैं तो ध्यान रखें कि सेकेंड को जब करना होता है तो आप गन को मुमेंट थोड़ा फास रख सकते हैं आपका पुट्टी का कंजम्शन भी कम हो जागा तो आपके कई लोगों ने तो मुझे फोन करके पता है कि सब सेकेंड को में हमने जो पुट्टी बचा ला है उतने में मशीन का कीमेंट फ्री हो गया तो यह अपना बेजिक फंक को कहना चाहूंगा जब आप पुट्टी मशीन इस्तमाल करते हो तो अपना रिटन स्टम को बचाय रखने के लिए उसको सेफगाड करने के लिए आपको दो चीज दो ऑप्शिन्स होते हैं एक जो हमने जैसे स्टार्टिंग में दिखाया थे हमने पानी पास कर दिया उसके कि यह इसलिए करना पड़ता है ताकि वो रिटन पोर्शन में पुट्टी सूखना जाए तो कि अगर पुट्टी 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 में सूख गया समझो मैं तीन गंटे कंडिनियूस कर रहा हूं तो यह रिटन लाइन पूरा जाम हो जाए यह ना हो इसके लिए एक स अब हम प्रोसीड करेंगे मैं लाए पस्टी बीधी का जाए पुट्टी सीडoureीगे अब आप थिकनेस देख सकते हैं मैंने थिकनेस पर कॉंसेंट्रेट किया है कि आपका जो भी रिक्वार्मेंट होगा थिकनेस का ज़रूरत से ज्यादा ही मिल जाएगा आपको थिकनेस के लिए कोई कम्प्लेंट नहीं रहेगा आप देखें यह कितनी मोटी पपड़ी हो गई है अगर मुझे थिकनेस कम करना है मैं कम कर सकता हूं उसके लिए दो तिन आप्षिन रहेंगे मेरे पास या तो मैं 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 बना सकता हूं या फिर मैं गन फास्स ला सकता हूं जो भी आपको ठीक बढ़ा दिया है तो थिकनेस में फ़रक है और यह हम जान बूच करके डार्क शेड में ले रहें ताकि आपको पता चले कि कैसा कवरीं कैसा फिनिश आ रहा है इसको हलका सा सेंडिंग कर देंगे आप या पुट्टी नाइस से कर देंगे तो आपको फिनिशिंग बढ़िया प्रूप कर दो पुट्टी तेड तो आपको पता चुट्टी तो आपको टार्टी तो आपको पुट्टी तो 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 अधा है तो रुट्ट्टी 1 बभर सेचिंग कर दो दो से का तो तो यह जानकारी आपको और कोई भी मशीन के बारे में पुट्टी श्प्रे करने के लिए किसी भी किसम की जानकारी चाहिए आपको दिये हुए नंबर पे मैसेज करना है आपके क्वेश्चन्स पूछने हैं मैसेज में आपको रिपलाई दिया जाएगा वाट्सप नंबर द अमारे चैनल को सब्स्राइब करना ना भूले और बेल आइकन दबाना ना भूले और नए वीडियो आते रहेंगे आपको नई जानकारी मिलती रहेगी है ना तैंक यू हाँ और हाँ एक चीज ध्यान रखिए जो अभी हमनेश्चे मसीन के लिए जैसे सफाई किया था बेजिक फंडा है रिटर्न में से साफ पानी आ जाना चीए इदर से साफ पानी आ जाना चीए मतलब कि आपका सिस्टम प्लीन है मेश्टीन अगर मेश्टीन रहेगा दूसरे तो यह प्रॉलम ना हो इसके लिए हमें जब घर जा रहे हैं तो शाम को यह चेक करके जाना है कि रिटन होस और गन दोनों तरफ से बिल्कुल साफ पानी पेंट या पुट्टी वाला पानी नहीं बिल्कुल साफ पानी साफ कर निकल जाए ऐसा प्रोसीजर करके जाना है पे साफ़ पानी हमेशा मिलना जी Thank you